बच्चो अब आपके सामने एक बहुत ही मज़ेदार रचना आने वाली है देखिए आपके सामने एक त्रिभुज ABC दिया हुआ है अब ध्यान से देखिए एक त्रिभुज ABC है और हमको एक ऐसे वृत्त की रचना करनी है जो इस त्रिभुज के शिर्षों क्रमशा A, B और C से होकर गुजरता है अब आप सोचे कि यह तो बहुत आसान काम है कहीं सामने सरकल लाए उठाकर वृत्त लाए इसको पर रखके देखे अगर कहीं नहीं चूता है तो हम थोड़ा बढ़ा कर दें लेकिन यह बढ़ा करना शोटा करना अतना आसान नहीं जितना आपको लगता ह है आपको एक बार में एक ऐसे वृत्त की रचना करनी जो एसे भी गुजरे बी से भी गुजर और सी से भी गुजरे देखिए आपको यह सवाल जब मुश्किल लग रहा है लेकिन आप थोड़ा सोचे कि यह कैसे हो सकता है माल लीजिए हमने एक ऐसे वृत की रचना कर ली जी जो इस रिबुश के तीनों शीर्सों से होकर गुजरता है यह हमने कर लिया माली जी तो अब उस केंद्र के बारे में सोचें माली जो केंद्र यहां कहीं पर आता है तो अगर वरित A, B, C तीनों से होकर गुजर रहा है इसका मतलब यह हुआ केंद्र से A की दूरी, B की नुप को 좋은 थो किसीन नांडेंघ जो कि कि एक अफिय अफिज्डी ने थारी किसी पहल दूरूर, क쪽 यह आपधी अफ़ूर, तो इस वहत जो स्मीज़ा पर नो इसा प्रों सब भीकोर यहां हो तो और अब प्रों सबताथा एंद स्वहांगि है पर जितनी दूरी पर सी से हैं तो यानि ऐसा बिंदू आप ढोड़ने के कहां से आप याद करिए कि आपने एक रशना की थी लंब सम्धि भाजक की और एक छोटा सा प्रमे भी आपने उसे प्रूफ किया था और यह पाया था यह लंब सम्धि भाजक पर इस्थित हर किसी रेखा खंड से समान दूरी पर होता है यानि जो इस वृ highlights का केंद्र होगा वो बी सी के लंब सम्धि भाजक पर होगा क्योंकि केंद्र है और बिंदू से बोरसी के धूरी बराबर है तो बिंदू को ऐसी जगा पर है जो बी और सी से समान दूरी पर और यह गौण तभी उसकी B और C से दूरी बराबर होगी. ठीक, ऐसा ही सोची आप किसी भूजा A, C के लिए चाहे A, B के लिए. माल लेजिए हम A, B के लिए सोचते हैं, कि वो बिन्दू अगर B से और C से भी बराबर दूरी पर है, तो A से भी बराबर दूरी पर होगा. यानि अगर वो बिंदू A और B दोनों से बराबर दूरी पर है तो वो A B के लंब सम्दिवाजक परिस्थित होगा लंब सम्दिवाजक का कोई भी ऐसा बिंदू होगा जो A B से बराबर दूरी पर है और B C से भी बराबर दूरी पर है यानि क्या हुआ कि अगर एक बिंदू हमने ऐसा ढूंडा जो B और C से बरापर दूरी पर है और वही बिंदू A और B से भी बरापर दूरी पर है यानि वो जो बिंदू होगा वो इन दोनों के लंब सम्धिवाज़क के कटन बिंदू परिस्थित होगा तो आपको लगता है कि हम इसका एक लंब सम्धिवाज़क खीचे और दूसरे के भी लंब सम्धिवाज़क खीचे और कटन बिंदू पराप कर लें तो वो जो कटन बिंदू होगा वही वृत का केंद्र होगा चलिए सैधानतिक रुप से यह बास सही लगती है लेकिन हम करके देखते हैं कि ऐसा होता है कि नहीं होता चलिए हम सबसे पहले बी-शी का लंब सम्धिवाज़क खीचते हैं तो आपको याद होगा कि आपने क्या किया था आप अपने परकार को एक बिंदू पर रखते हैं और इतना फैलाते हैं कि वो आधे से अधिक दूरी को ले ले मान सब्सक्राइब सब्सक्राइब ये देखिए हम इन दोनों कटन बिंदों के मिलाते हैं ये दियुसको कटी ही लाइन से मिलाये तो ज्याम अच्छा होगा इससे चितने हमाणे इस पक संप्ष रहेंगे यह हमने इहां पर इस तरह से मिलाये इसको आप देखिए हम B, C का लंब सम्दिवाज़ा खीच रहे हैं एक ऐसी रेखा जो B, C को दो बराबर भागों में बाटती है और उस पर लंब भी है यह हमने लंब सम्दिवाज़ा खीचा B, C का अब आप जानते हैं कि आपने एक प्रमे में यह प्रूब भी किया था इसके पहले कि इस पर इस्थित हर एक बिंदू B और C से बराबर दूरी पर होगा यानि अगर कोई वृत्तम ऐसा खीचे तो B और C से होकर गुजरता है तो उसका केंदर यहां पर कहीं भी इस्थित हो सकता है यानि यहां से कोई सा भी बिंदू आप ले और यदि वहां से इसको लेकर के तिर्जा बनाए तो जो भी वृत्त आप खीचेंगे इन दोनों से गुजरेगा लेकिन सवाल के वाल B C से गुजरने का नहीं है वरित A से भी गुजरता है यानि जिस तरह से आपने B C का लंबस हम दिवाजक लिया वैसे ही आपको A B का भी लंबस हम दिवाजक लेना होगा तो आप फिर से एक काम करें हम फिर से एक चाप लें आप चाहें तो इसी चाप को उप्योग कर सकते हैं यहां से आप एक ऐसा चाप काटें B से जो A B के दोनों तरफ हो तो एक चाप हम यहां पर काटते हैं मालेज़े यह हमने चाप काटा और एक इस A B के दूसरे तरफ भी काटा यह चाप हमने काटा अब बिना इस चाप की लंबाई को बदले यहां से हम A पर रखते हैं और फिर एक चाप यहां भी काटते हैं देखिए पहले चाप को यहां इस तरह से काट रहा है और दूसरे चाप को यहां पर काट रहा है फिर से दो बिन्दू आपको मिल रहे हैं एक बिन्दू यहां मिल रहा है आपको बड़ी साध्वानी बरते हुए हम एक और लाइन यहां पर खीचते हैं इसको भी हम कटी भी रेखा से प्रदर्शित करें देखिए हम यह अब जो लंबत सम्दिभाज़क खीच रहे हैं वो ए बी को दो बराबर भागों में बाड़ता है और उस पर लंबी है अब आप देखिए आपने बीजी का लंबत सम्दिभाज़क खीचा मालि जी को आप रेखा अल नाम दे और वैसी अबबी का लंबत सम्दिभाज़क कीचा इसका एम नाम दे दे तो अब फिर से एक बार मैं आपको याद दिला दूँ कि L पर इस्चित हर बिंदू B और C से बराबर दूरी पर है यानि एक ऐसा वरित्थम खींचे जो B और C से गुजरता हो तो इस पर आपको कहीं पर भी कोई भी एक बिंदू मिल सकता है ठीक इसी तरह से एम पर से हर बिंदू B और A से बराबर दूरी पर है यदि हम ऐसा वरित्थम खींचे हैं जो A और B से गुजरता है तो उसका केंदर इस एम पर कहीं भी मिल सकता है लेकिन हमारे पास एक शर्त है कि जो भी हम वरित्थम खींचना चाह रहे हैं वो B, C और A तीरों से गुजरता है यानि एक ऐसा बिंदू चाहिए हमें जो A, B, C से समान दूरी पर हो और निश्चित रुप से वो बिंदू हमें कहां मिलेगा इन दोनों लंब सम्धिभाजिकों के कटन बिंदू पर मिलेगा यानि यह बिंदू आपको यहां पर दिख रहा है इस बिंदू का आप नाम देदें ओ यह आपका अभिष्ट वृत का केंदर हुआ अब यदि आपको त्रिज्जा खीचने अब यदि आपको वृत खीचना है तो ओ को केंदर मानना होगा आपको और इन तीनों में से किसी भी एक शिर्ज को नाम लें तो वो जो दूरी होगी वो आपकी वृत की तरिज्जा होगी अब एक बार देख लिजए नाम के O B O A और O C बराबर दूरी पर है तो इस तरह से आप इनको नाम लिए आपने आप बहुत साओधानी से एक वृत कीचिए हो सकता है थोड़ा फर्क हो लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं देखिए यह हम वृत की रचना करने जा रहे हैं B से गुजरा A से भी गुजरा और जाकर वापस है मिल रहा है यह डेखिए एक वृत्त बना जो दिवे त्रभूट A B C से टीनों को शिर्श से होकर गुजर रहा है तो इस तरह के रचना आप भी कर सकते हैं एक बार कोशिश कर यह थोडी ज़ तरह साओधानी तक पहुंच सकें बच्चों आपने देखा कि हमने कैसे वृत के रशना तो कर ली जो देवी त्रभुज ए बीसी की तिनों शीर्षों से होकर गुजर रहा है प्रावगी गुरूप से आपने देख लिया कि एक ऐसा वृत्त है जो त्रभुज ए बीसी के शिर्ष क्रमशा एबीसी से होकर गुजर रहा है लेकिन जामिते में हमें इसे सैधानतिक गुरूप से भी सिद्ध करना होगा क्या केंदर O से B, C और A की दूरियां बराबर हैं तो चलिए इसको भी हम कर लेते हैं और इसके लिए हम एक रशना करते हैं छोटी सी अगर हम तीनों बिंदू के केंदर O से दूरी को बराबर सिद्ध करना चाहते हैं तो हम पहले एक जोडे को लें, म değildi हम B और C को लेते हैं तो B और C को O से मिलते वे दो हम रहिखाकंड कीछेंगे मैं द्लाल सहीथे रहि wireless दूरिया इसकाओ तो बिला दिया अब यदि हम इस सिद्ध कर पाएं कि ओ बराबर ओसी है तब हम सेधानतिक रूप से कह सकते हैं कि जो बात हम पहले कह रहा थे कि ओ एक ऐसा बिंदू है जो बिलाबर दूरी उपर है तो दीकित त्रिभुज O, B, C को गौर से आप देखें हम यहां लिख लेते हैं त्रिभुज O, B, C में क्या क्या हो रहा है हमको मालूम है कि जो L रिखा है वो B, C पर लंब है और उसका अर्धक भी है यानि यहां जो कौन बन रहा है वो सम कौन है इसको हम इस तरह से दिखाएं यह दोनों कौन सम कौन है यह हमको मालूम है क्योंकि L उसका अर्धक है और इसको हम एक नाम और दे दे माली जे पी नाम दे दे पी भी बरावर P, C क्योंकि फिर से हम कहांगे कि L, B, C का अर्धक है तो वो B, C को दो बरावर भागों माड़ता है यानि पी मन दे बिंदू होगा तो आप कहा सकते है पी बरावर P, C और O, P दोनों त्रिभुजों में उभैनिस्ट है अगर हम O, B, P और O, C, P दो अलग अलग त्रिभुज देखे तो O, B, C को तो पहले हमने दो त्रिभुजों में पहले बाटा O, P, B लिख ले हम, त्रिभुज O, P, B और त्रिभुज O, P, C, O, P, C अब इन दोनों त्रिभुजों में हम देख रहे हैं कि क्या सर्वांग सम्ता है तो सर्वांग सम्ता के लिए कुछ अव्यों को हमको बराबर करना पड़े है जो बात अभी हम कहा रहे थे कि कोड़ P दोनों तरफ मने कोड़ O, P, B कोड़ O, P, B बराबर कोड़ O, P, C ये दोनों सम्ता कोड़ है क्योंकि L उनका लंबार्दक है और दूसरी बात P, B बराबर P, C फिर से आप कहा सकते हैं L जो है B, C का लंबार्दक याने L इस पुरे रेखाखंड B, C को दो बराबर हिस्सों माड़ता है याने P, B बराबर P, C ये भी बात सिद्ध हो गई अब आप तीसरी चीज़ देखिए जो O, P रेखाखंड है वो दोनों त्रिभुजों में है, O, P बराबर O, P त्रिभुज O, P, B में भी O, P है और O, P, C में भी O, P है तो ये जो तीन चीज़े हैं क्या बनाती हैं देखिए एक रेखाखंड ये जो खुद के बराबर है और ये रेखाखंड इसके बराबर है और इनके बीच का कोण भी आपस बराबर है तो आपको मालूम है कि भुजा कोण भुजा वाले प्रमेर से आप कहा सकते हैं कि यदि किसी एक त्रिभुज की दो भुजाया उनके बीच का कोण दूसरे त्रीपुज के 2 भूज हो और उनकी कानड के रमशया के बराभर हो तो दोनों त्रीपुज सरवांग वाते हैं तो ऐसी सिर्यमे के बारे में आप कहा सकते हैं उप्यों ओ-पी- बीmbर भात डीपो के सर्वांग वात पर से बराबर होंगे तो बी अपने संगत भुझा O C के बराबर होगा तो आप इसको लिख सकते हैं कि O B बराबर O C तो देखिए आपने ये प्रूफ किया कि जो बी के लंबाई है जो इस वृत की तरिज्जा है वो दूसरी वाले तरिज्जा O C के बराबर है यानि हम कह सकते हैं कि बिन्दु O B और C से बराबर दूरी पर है यानि O उस वृत केंदर है । reformat रहस zor Cathy гelं कर सकते हैं तरुक है उस विख सकते से दूरी ची qö A से बराबर है यानि Osection इसे वृत का क्यांद्र है जो क्रामशह A, B और C तीनों से होकर गुजरता है यह सैधानतिक रूप से भी आपने सिद्ध किया कि ऐसे वृत की रचना संभौ है जो किसी दिये हुए तृभूच के शीर्षों से होकर गुजरती है तो यह आपकी उस प्रमे का दूसरा भाग था जो आप इस तरह से सिद्ध कर सकते हैं